परिच्छा में फेल पास पर दो तरह से कोशन आते हैं तो पहले इसको देखते हैं ये नमबर वाले को पहला कोशन है आपका स्क्रीन पर एक परिच्छा में किसी परत्यासी को 30% अंग मिले और वह 6 अंगों से फेल हो गया तथा अन परत्यासी ने 40% अंग प्राप्त किये और पास होने वाले नियुमतम अंग से 6 अंग अधिक लाया तो परिच्छा में अधिक अंग हैं यानि परिच्छा कितने नमबर गी थी देखो इसको कैसे करते हैं दो अभ्यारती थे कोई एक अभ्यारती 30% अंग लाया एक स्टुडेंट और दूसरा स्टुडेंट 40% लाया जो 30% लाया वो 6 अंगों से फेल हो रहा था और जो 40% लाया वो 6 अंगों से जादा ला रहा था यानि देखें इनको कैसे करते फिर 30 और 40 इनका फम अंतर देखते हैं जाहां यह यहां अंतर कैसे देखते हैं देखें माइनस च्छ से प्लस 6 तक कितना पहुँचे गा माइनस 6 से प्लस 6 यानी आप किसी चीज के एक रूपए से माइ प्लस के 3 में जाएंगे तो टोटल आपको कितने रूपए देने पढ़ेंगे जैसे के उपर खर्चा है माइनस आपके उपर आपने लोन लिया है एक लाग रुपएगा ठीक है और आपको इंवेस्ट करना है दो लाग का तो आपको टोटल कितने देने पड़ेंगे तीन लाग देने पड़ेंगे उसी तरह यह माइनस से यह पिलस है इनका पूरा टोटल कितना ह हो जाएगा 12 हो जाएगा मैंaaa witness 6 से प्लस 6 तक 12 हुआ ठीक हैं तो ृचक है आपकी बार रहा है और कितने नंबर होती है परिच्छ होती है आपकी साइप newspaper फर्टंट की होती परिच्छा पूरी जितने भी पिरंग होंगे देख लेते है अमरे कितने अंक की परिच्छा थी 10% की वैलू 12 तो 1% की वैलू 12 वटे 10 तो 100% की वैलू इंटू 100 हो जाएगा ठीक है 12 वटे 10 इंटू 100 ठीक है यह 0 से 0 कट गया बराबर 120 120 अंकों की वो परिच्छा थी ठीक है समझ गए अगला कोशन है आपकी स्क्रीन पर एक प्रत्यासी किसी परिच्छा 20% अंक लाके 30 अंकों से फेल हो गया ठीक है और एक अनप्रत्यासी 32% अंक लाके पास होने वाले नियूंतम अंकों से 42 अंक अधिक प्राफ्ट करता है ठीक है तो यहां कितने का डिफ्रेंस होगा 12 और यहां फिर से वही माइनस 30 से प्लस 42 तक यहां एड होता है पूरा कितना हो जाएगा 30 और 42 कितना 72 ठीक है तो यानि 12% की वैलू 72 एक परसेंट की वैलू 72 बटे 12 ठीक है और 100 परसेंट की वैलू 72 बटे 12 इंटू 100 12 चंग 72 और इंटू 100 यानि 600 छैसो नंबर की वो परिच्छा थी और पूँच क्या रहा है कि पास होने के लिए नियूंतम प्रतिशत कितना होना चाहिए 600 अंकों की तो परिच्छा थी ना क्या था कि 600 अंक में ये 20% अंक लेके आ रहा था और 30 नंबर से थेल हो रहा था अगर हम ये 30 नंबर इसको दे दें तो ये पास हो जाएगा देख लें कैसे करते हैं 600 का 20% निकाला 600 का 20% कितना आएगा 10% कितना होगा 60 20% 120 ठीक है 120 नंबर जब उसके आ रहे थे तो वह कितने अंकों से फेल हो रहा था 30 नंबर से अगर हम 30 नंबर और दे दें तो पास हो जाएगा यानि हमने 300 और दे दिये कितने 1500 नंबर चाहिए उसको पास होने के लिए लेकिन कोश्चन है पूच किया रहा है कि पास होने के लिए न्यूंतम प्रतिसत ये परस्ट में तो नहीं है परसेंटेज में नहीं है ठीक है लेकिन हम निकाल सकते हैं परिच्छा टोटल 600 की थी औ पर उसके आये 1500 यानि पास होने के लिए चाहिए थे नंबर 1500 और परिच्छा थी 600 की तो 1500 600 का कितना प्रस्ट थे तो 1500 बटे 600 इंटू 100 00 से यह 00 कट गया इसको काट दो 612 635 30 25 उसको चाहिए यानि कोई भी अब्यारती होगा जो 25 लेके आएगा वो पास हो जाएगा ठीक है यहां तक तो समाझ में आगया होगा अंतर निकालते हैं यहां एड हो जाते हैं वो ठीक है 100% की बैलूज 600 यह क्या था यह तोटल थे यह नहीं 600 नंबर की टोटल परिच्छा थी 100% का मतलब क्या है कुल योग कुल 600 नंबर की परिच्छा थी 1500 नंबर चाहिए तो उसको निकाल सकते हैं ठीक एससे भी निकाल सकते हैं आप 600 का 32% निकाल दीजे जो आएगा उसमें 42 नंबर घटा देंगे और 42 जब आप घटाएंगे तो देड़तो ही आएगा ठीक है समझ गए अगला कोशन करें अगला कोशन आपकी स्क्रीन पर अगला कोशन है एक परिच्छा में एक परत्यासी 20% अंग प्राप्त करता है और 15 अंगों से फेल हो जाता है 20% अंग प्राप्त करता है 15 अंगों से फेल हो जाता है और एक अन्विद्यारती 30% अंग प्राप्त करता है और 5 अंगों से फेल हो जाता है एक 30% लाता है और 5 अंगों से वो भी फेल हो जाता है ठीक है तो पास होने के लिए नियूंतम प्रतिसत देखो इस बार क्या है कि थेल हो रहा था एक पास हो रहा था यहां सेम करते हैं यहां 10 परसेंट ही आएगा क्या होगा यहां घड जाएगा- 15 में-5 कितना बचेगा 10 बचेगा यानि 10 परसेंट की वैलू 100 परसेंट की वैलू 100 जा वो यानि परिछह कितने नबर कि थी थी ठीक है अब फिर से वही दो इस किसी से भी निकाल पर सट धार था यानि सो कब परसेंट से कितने हैं कि ऑने के लिए कितने नमबर से एक था 25 इसको नुम्बर से 35-100 का कितना percent है 35 बटे 100 यानि कितना आएगा आपका 35% ही आएगा into 100 करते हैं percentage निकलने के लिए तो 35% में pass हो जाएगा कोई भी विद्ध्यारती ठीक है यानि आप यह देखेंगे अगर यहां same चिन है जैसे दोनों pass pass हो रहे हैं तो घड़ जाएगा और अगर दोनों fail-fail हो रहे हैं तो घड़ जाएगा एक pass हो रहा है एक fail हो रहा है तभी जुड़ेंगे ठीक है समझ में आ गया ना अगले टाइप में चलें अब कि एक कोशन और लिख लिए अगला कोशन लिखिए आपकी स्क्रीन पर है कि अखला कोशन है पिर्तेक प्रशन एक गवाले असी प्रस्न की एक परिच्छा में आरपिता पहले 40 परशनों के 65% सही उत्तर देती है और देती है और पूरी परिच्छा 75% अंग पाने के लिए सेश चालिस प्रस्णों में कितने परसेंट सही चाहिए देखो असी नंबर की परिच्छा थी असी प्रस्ण की परिच्छा थी और सबका नंबर एक एक था ठीक है उसमें क्या था प्रस्ण चालिस में कितना परसेंट सही देती थी 65% तो साय उत्तर देती थी ठीक है और उसको total चाहिए 75% यानि उसको पूरी परिच्छा में 75% अंग चाहिए थे पूरी परिच्छा में 80 नंबर की परिच्छा थी उसमें 75% अंग चाहिए थे पहली परिच्छा में पहले 40 में वो 55% अंग लाती है तो दूसरे में वो कितना लाए कैसे करेंगे कई 80 पे 45 प्रसेंट पहले हम देख लेते हैं पो नंबर लाने कितने है ठीक है 80 का 75 परसेंट निकालने ऐसे भी कर सकते हैं बताया था का का मतलब बुर्ण होता है», जितना परसेंट निकालना उकने का गोड़ा करते हैं 5 से काट दीए 3 बार ये चार बार चार से काटेंगे ये 2 ये 20 बार ठीक है 60 यानि उसको total number चाहिए 60 60 question उसको सही करने है 50% सही करती है तो पहले 40 में उसका 55% निकाल ले 40 कौड़े 65 Africa बटे 100 ये rising 0 गया दो से इकट गया दो बार ये पांच बार पांच से आप काटें हैं पांच ये गम पांच पांच तेहीं पंदरा और तेरह दुनिये 26 26 प्रस्ण वो सही कर रही है पहले 40 में तो अब उसको इस 40 में कितने कितने परस्ण सही करने ही पढ़ेंगे कि टोटल उसका 60 हो जाए तो 60 में गठा दीजे 60 में आप 26 गठा दीजे कितना आएगा 34 आएगा यानि इस 40 में उसको 34 कॉस्टन सही करने ही करने हैं तभी उसका कितना परसंट बनेगा 75 परसंट बनेगा ठीक है तो 34 चालिस का कितना परसंट है कलने 34 बटे 40 गुड़े 100 यह 0 से यह 0 कट गया चार से यह 2 बार 2 से कट गया और यह 5 बार कट गया दो से काट नहीं सत्रा परसंट सही करना पड़ेगा तब उसका 75 परसंट बनेगा जब वो दूसरे 40 में 85 परसंट सही उत्तर दे ठीक है समझ गये होंगे आप चलते हैं अगले टाइप में तो परिच्छा में फेल पास में आपके बी टाइप बी में चलते हैं वो टाइप बन था इसमें क्या होता है कि एक फार्मुलरी से लग जाता है बहुत सिंप्ल पर साथ में प्रथम में या दो सब्ल कौश। फिसे परिष्छा में 60% छात्र अंग्रेजी में हुए 70% हिंदी में हुए और 40% दौनों में हुए तो दौनों में a dot पर समचेहसे सॉ माइनस पहले सब्जेक्ट में कितने हुए था that आपके साथ ठीक है दूसरे सब्जेक्ट में 70 हुए थे और दौनों में कितने हुए थे 403 हुए थे ठीक है तो और 40 प्लस-प्लस के हैं 140 और 60 और माइनस 70 यह दौनों माइनस माइनस के हैं क्या हो जागा 130 यानि 140 माइनस 130 बरावा 10 परसेंट आंसर आपका परसेंटेज में ही आएगा है सिंपल कोई दम के नहीं है अगला कोश्चन करें अगला कोश्चन है आपका किसी परिच्छा में अंग्रेजी में 70 परसेंट और गडित में 80 परसेंट अब्यार्थी पास होते हैं और दौनों मे 10 परसेंट दौनों फिल्षा में फैल होते है यदि 146 अबविखी दौनों फिल्षां में पास होते हैं तो कुल अब्यार्थिं की संक्या पहुछ रहा है थीक है इस बार क्या दे दी है उसमें कि 2 तो आपको दी है कि 70% और 80% पास हुए हैं 10% दौनों में fail हुए है अगर 10% दौनों में fail हुए है तो दौनों में pass कितने होंगे 90% यानि यहां वाली value हमाली कितनी हो जाएगी 90% ठीक है अगर आप यहां उत्रीन लेते हैं अगर हम यहां pass वाला ले ले तो यहां सारे सारे fail हो जाएंगे यहां पर्थम में fail, दूसरे हम fail और दौनों में fail ठीक है, तो अगर अंगरेजी में 70% pass हो रहे थे तो fail कितने होंगे, 20% ठीक है, अगर गड़ित में 80% pass हो रहे थे तो fail कितने होंगे, 20% अब प्लस दौनों में कितने percent fair हो रहे हैं 10% यह हो गया आपका 110 और यह कितना हो गया 50, कितना हो आए 60% दौनों में 60% पास हो रहे हैं ठीक है आब क्या दे दिया है कि जो पास हो रहे हैं उनकी संख्या कितनी है 144 यानि आपकी 60% की value 60% की value कितनी है 144 244 को लब्यारती पूछ रहा है को लब्यारती 100% होते हैं किसी भी क्लास में को लब्यारती कितने होंगे 100% होंगे तो यानि एक परसेंट की वैलू 144 बटे 60 और 100% की वैलू इंटू 100 ठीक है 0 से 0 कट गया 60 से काट दें 622 च्छेचोगो 24 240 240 एक जिरो यह था न तो टोटल कितने हो गए 240 अभ्यारती उसक्छा में थे सिंप्ल था यह वाला टाइप और कोशन डूनियागा आप बुक्स में मिल जाएंगे लगा लीजेगा ज्यादा कोशन बताने की जरूत रही है ठीक है और अगर आप परसेंटेज बगर नहीं निक सेवन तो अगला टाइप है आपका सेवन संख्याओं पर अधारित इनको कैसे करते हैं देखें पहला कोशन है आपकी स्क्रीन पर दो संख्या किसी तीसरी संख्या से 25 और 20 परसेंट कम है तो पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना परिशत होगी तीन संख्या है और क्या ह पहली और दूसरी 25% और 20% कम है तीसरी संख्या से हमको नहीं पता कितनी है हम इसको 100 मान सकते है ठीक है तीसरी संख्या हमारी 100 थी पहली इससे कितना कम है 25% यानि कितनी होगी 75 और दूसरी से कितना कम है 20% यानि कितनी होगी 80 25 पर संफे 25 25 होगा 20हुगा ठीक है निकालना आता होगाई पहला वीडियो देखने नहीं परसेंटेज में चेंज करने के लिए कार्ड इसको एक जिरो से जिरो कड़ गया आपका और आपका यह हो जाएगा पांच यह हो जाएगा चार इसका गुणा कलने और बटे चार कर देंगे आप 93.75 परसेंट है ठीक है यानि यह पहली संख्या दूसरी संख्या कितना परसेंट है 93.75 अगला कोश्चन करें आपकी स्क्रीन पर है दो संख्या किसी तीसी संख्या का क्रमसा 20 परसेंट और 25 परसेंट है पहली संख्या दूसरी संख्या कितना परसेंट है अब इसमें क्या कह दिया इसने यह कह रहा है कि दो संख्या किसी तीसी संख्या का 20 परसेंट और 50 परसेंट है उसमें क्या कह रहा था है कम है अगर हमारी तीसरी संख्या सब होगी तो पहली संख्या कितनी होगी बेखली अंगया बोला 20% है इसका सो का भीक है और। स्वाटोज में पच्छी फूसेंट पर्सनाय का कितना परश्थ है फिर से में लगा है बटе में यानि 40 40% आपका आंधर ठेक है अगला कोशन करें आगला कोशन है यदि किसी संख्या के 75% में 75 जोड़ कर वही संख्या प्राफ्थ होती है तो वो संख्या क्या थी किसी संख्या के 75% में अगर हम 75 जोड़ें तो वही संख्या प्राप्त होती है हमारी संख्या X थी X के 75% में अगर हम 75 जोड़ दें तो क्या होगा X ही प्राप्त होगा X संख्या थी माना हमने संख्या X थी उसके 75% में 75 जोड़ दिया तो वही संख्या प्राप्त हो गई ठीक है इसको काट लें यह 3 यह 4 यह 4 क्या होगा उस तरब चला जाएगा यह 3x है प्लस 55 x 4 x 4 इस तरब चला जाएगा 4x आपका 3x उस तरब घड़ जाएगा क्या बचेगा x एक्स एक्स वरावर 55 x 4 55 x 4 यानि 300 तो आपकी वो संख्या क्या थी 300 उत्तर की जाज करनी है तो 300 का 75% निकाल लें 300 का 75% निकाल लें और क्या करें इसमें 75 जोड दें 0 से डबल 0 कट गए ठीक है 75 3 कितना होगा 225 75 ती है 225 गुणा कराने चाहिए ठीक है और क्या करेंगे 75 जोड देंगे कितना हो जाएगा 300 आगे आंसर उत्तर की जाज भी कर लिए आपने सिंपल था बिलुकुल ठीक है और बहुत सारे कोश्चन है अब वीडियो में हम आपको नहीं दे सकते अभी जब आपकी लाइप क्लास लेंगे तब हम आपको और कोश्चन कराएंगे ठीक बाकी आप बुक से लगाईए कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट में बताइए यह हमारे इंस्टाग्राम पेज में मिलिए ठीक है अगले वीडियो में मिलते हैं